Hello friends, welcome to CS Centre Delhi. हम आईआर का एक टॉपिक लेकर के आए हैं, न्यूज़ में रहा है, वहाँ से क्वेश्चन पूछे भी गए हैं, इंपॉर्टेंस है। एक आम आदमी होने की वजह से हमें इस टॉपिक के बारे में पता होना चाहिए कि देश दुनिया में क्या हो रहा है, कैसे हो रहा है। और सबसे बड़ा इम्पोर्टेंस ये होता है कि जब हमारे देश का सबसे बड़ा नेता प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया अगर उस ऑर्गेनाइजेशन में पार्टिसिपेट या फिर अपना जो है कि सहभाग, ये इस तरह से हिंदी में कुछ कह सकते, पार्टिसिपेशन को हिंदी में क्या बोलते हैं, सहभागिता, मतलब भागीदारी लेने के लिए अगर वहाँ पे जाता हो तो वो कितना महत्व रखता है, इस बात से इसका इंडिकेशन दिया जाता है। प्रधानमंत्री के पास शेड्यूल इतना बिजी होता है कि वो कब खाना कितने टाइम में खाएगा यहाँ तक पता होता है, लेकिन अगर वो किसी ऑर्गेनाइजेशन में जाता है तो ये समझ में आता है कि उस ऑर्गेनाइजेशन का हमारे किसी कंट्री के लिए कितना महत्व होता है। यहाँ तक कि जब वह उस ऑर्गेनाइजेशन का मेंबर भी ना हो और उसके बावजूद भी वो जा कर के पार्टिसिपेट करे, ऐसा नहीं है कि बिना बुलाए चला जाए, क्योंकि बुलाया वहाँ से बुलावा आता है, इनविटेशन आता है, तभी वो कंट्री वहाँ पे जाते हैं। और वो कंट्री जहाँ पे ऑर्गेनाइजेशन या जो मेंबर हैं उसकी, या फिर जो 2024 का प्रेसिडेंटशिप कर रहे हैं उसका चेयरमैन कर रहे हैं, उन्होंने इंडिया को इनविटेशन भेजा और इस वजह दरमियान देखते हुए ये संभव संभावना होती है कि कंट्री का जो लीडर है वहाँ पे जाए, और कंट्री का वो लीडर कोई और भी जा सकता है, मिनिस्टर, स्टेट मिनिस्टर या फिर कोई और, बट जब प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया जाता है तो उसका महत्व समझ में आता है। दूसरी यह भी चीज़ है कि इंडिया उसका मेंबर नहीं है, वहाँ पे जाता है तो कई चीज़ें होप लेकर के जाता है कि हमें क्या मिलेगा। तो हमारे UPSC civilservices की एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से जो चीज़ें महत्वपूर्ण है वहाँ से हम फिल्टर करेंगे। आर्टिकल लिखा जाता है जो सी राजा मोहन के द्वारा, उनका बहुत ही इंपॉर्टेंट आर्टिकल होता है, इंडियन एक्सप्रेस में लिखते हैं। उनका जो कंसंट्रेशन होता है आर्टिकल का, यहाँ पे मैं आपके साथ फोकस करना चाहूँगा। इनका जो आ, आ, मतलब जो आर्टिकल्स ये लिखते हैं जनरली ये देखा जाता है किसी भी एंगल से कहीं का भी आर्टिकल हो, वो इंडिया के पॉइंट ऑफ व्यू से इस आर्टिकल को कंसीडर करते हैं और वो ये बताने की कोशिश करते हैं इंडिया का महत्व विश्व में कैसे होता है, और इनका कहीं ना कहीं जो आर्टिकल होता है हमारी UPSC के पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट होता है, क्योंकि UPSC कुछ ऐसे ही सवाल करती है जहाँ पे यह संभावना लगती है कि हमें कैसे किसी चीज़ को फिल्टर करके अपने एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से निकाला निकालना चाहिए। इन सभी चीज़ों को देखते हुए जब हम बात कर रहे हैं यहाँ सी राजा मोहन के जो आर्टिकल लिखा गया है, तो दोस्तों ये कुछ चीज़ों को लेकर के कंसीडर करते हैं। सबसे पहले यही बात आती है कि थर्ड टर्म, ठीक है, थ्री पॉइंट ओ जो आ, मतलब टर्म रहा है प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया का, इनका प्रधानमंत्री बनने के लिए बने जब, इससे पहले जो है कि पहला ये इनका इंटरनेशनल विजिट है, तो इस चीज़ से यह भी दर्शाता है या फिर रिफ्लेक्ट करता है कि हम किसी चीज़ को लेकर के कितना डेडिकेटेड है।
अब बात आते हैं किस चीज़ की बात कर रहे हैं, किस ऑर्गेनाइजेशन की बात करें, कहाँ पे हो रहा है और इंडिया के पॉइंट ऑफ व्यू से क्या इंडिया के लिए इम्पोर्टेंट है, इंडिया और विश्व में किस तरह के रोल को प्ले या फिर भूमिका निभा सकता है। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे बात कर दूं आपको कि ये G7 को लेकर के बात कर रहे हैं। G7 एक ग्रुप ऑफ द कंट्री है। जी का मतलब यहाँ पे एक ग्रुप है, यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ जी का मतलब ये है, यहाँ पे एक ग्रुप है, और सेवन का मतलब सेवन कंट्री है। अगर हमें एक जर्नलिस्ट के पॉइंट ऑफ व्यू से डिस्कस करना हो तो वो उतना महत्व नहीं रखता, बात समझिए। लेकिन हम UPSC के पॉइंट ऑफ व्यू से कर रहे हैं हम डिस्कस, तो हमें यह पता होना चाहिए दोस्तों कि एक एक पॉइंट और एक एक टर्मिनोलॉजी के बारे में पता होना चाहिए, क्योंकि सी राजा मोहन ये दो ऑर्गेनाइजेशन की यहाँ पे इंडिकेट करते हैं जनरली। ये करते हैं ये G7 के बारे में और ये करते हैं SCO के बारे में, जिसको कहते हैं शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन के बारे में, जिसका हेडक्वार्टर आपका बीजिंग में पड़ता है। बीजिंग कहाँ पे है? आपका चाइना में पड़ता है। ये तो सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है। लेकिन हम यहाँ पे आपके, आपके साथ हम यहाँ पे मैप को भी लेकर के डिस्कस करने वाले हैं, जिससे आप एक चीज़ को कंसीडर करेंगे कि नहीं, हम जब स्टडी करते हैं तो हमें कैसे स्टडी करनी चाहिए, क्या रिक्वायरमेंट होती है हम जब अपना जीएस या फिर करंट अफेयर स्टैटिक्स को डिस्कस करते हैं। UPSC या civilservices या अदर किसी कॉम्पिटेटिव की एग्जाम की प्रिपरेशन करते हैं तो आप कभी भी अपनी तुलना अकेडमी में जो आपका रिकॉर्ड रहा है उससे मत करिए, चाहे वो टॉपर रहे हों या जो है कि लोअर लेवल के स्टूडेंट्स रहे हों, क्योंकि दोनों के लिए अलग-अलग सिनेरियो बनती है। ऐसा नहीं कि जो टॉपर रहे हैं उनके लिए बहुत बेनिफिट होगा। बहुत से टॉपर फेल होते हैं और बहुत से जो फेलियर होते हैं एकेडमी में वो टॉप कर जाते हैं। यहाँ पे जो हम बात कर रहे हैं या जो बात करेंगे हम लेकर के, एक सेकेंड, ठीक है, एक सेकेंड, ओके, हम जो बात करेंगे ये बिल्कुल अलग होता है एकेडमी के एग्जाम्स का, ठीक है। और देखेंगे आपको 90-95% लाने वाले जो स्टूडेंट्स होते हैं, जो टेट का छोटा सा एक एग्जाम होता है उसको क्लियर नहीं कर पाते, तो उस 95% का क्या मतलब, राइट। लेकिन इस बात को बहुत अच्छी तरीके से हमें पता होना चाहिए कि कंपटीशन जो होता है वो एकेडमी के लेवल से बहुत डिफरेंट होता है। कैसे होता है इस चीज़ को मैं अभी बताता हूँ। जब हम एकेडमी में पढ़ते हैं तो हमें एक यूनिडायरेक्शनली जो है स्टडी करते चले जाना चाहिए। जब हम कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स की तैयारी करते हैं तो हमें होलिस्टिक थ्री सिक्सटी डिग्री जो कि उसको कवर करना पड़ता है कि हम कैसे उसको कवर करें। एक सब्जेक्ट जब पढ़ते हैं तो उसके साथ मल्टीपल सब्जेक्ट को हम कनेक्ट करते हैं, टॉपिक की तो अलग ही बात है। यहाँ पे जैसे मैंने कहा G7 के बारे में सी राजा मोहन बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल लिख रहे हैं, बिल्कुल सही लिख रहे हैं। उनमें एक G7 और एक जो है कि SCO की बात करते हैं। लेकिन यहीं पे जब आप एक UPSC के एस्पिरेंट है, कुछ और भी international organization या कुछ ऐसे इंटरनेशनल टर्मिनोलॉजी के बारे में भी पता होना चाहिए। जैसे जी ट्वेंटी एक group of the twenty country का ग्रुप है, उसमें इंडिया भी मेंबर है, G7 में नहीं है। SCO की हमने बात किया, शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन की, उसमें भी इंडिया पा इंडिया भी मेंबर है। इन तीनों ऑर्गेनाइजेशन के बारे में बात करेंगे एक एक करके, लेकिन इससे पहले आर्टिकल में क्या बोल रहे हैं उसके बारे में हम बात करेंगे। हमने कहा G7 का जो ऑर्गेनाइजेशन हो रहा है वो इटली में हो रहा है। तो सबसे पहले हमें इटली के बारे में पता होना चाहिए कि इटली का लोकेशन कहाँ पे है। इटली का सबसे पहले अगर लोकेशन देखने की बात करें दोस्तों, एक सेकेंड मैं यहाँ पे आपको कंसीडर कर रहा हूँ। इटली की देखने की बात करें आपको तो ये जो आपका मेडिटेरियन सी पड़ता है इसी से लगता है, लेकिन ये यूरोप यूरोप कॉन्टिनेंट में पड़ता है। हमें पता है कितने कॉन्टिनेंट होते हैं, छः हैं या सात हैं। हमें यह भी पता है कितने वाटर बॉडी या ओशन है, पाँच है। तो इन सभी चीज़ को कंसीडर करना बहुत, इटली की जो कैपिटल है आप जानते हैं कि रोम है, ठीक है। तो आपके दिमाग में आएगा इटली एक कंट्री है, तो इटली के किस प्लेस पे जो है कि ये ऑर्गेनाइजेशन हो रहा है, रोम में हो रहा है या फिर किसी और प्लेस पे हो रहा है, ये बात हमें पता होनी चाहिए। ये देखिए एक फा फासो फासानो फासानो एक प्लेस है इटली में, आपका यहाँ पे पड़ता है, जो मेडिटेरियन सी से लगते हुए है, वहाँ पे इस ऑर्गेनाइजेशन का जो कि ऑर्गेनाइज करवाया जा रहा है 2024 का, ठीक है। ये 2024 का। दूसरी चीज़ ये है कि ये पचासवां पचासवां जो है कि सम्मेलन होगा G7 का। तो कहने का मतलब ये पचास साल पुराना है या फिर कैसा है, ये बारे में बात हमें पता होना चाहिए। इसका इस्टेब्लिशमेंट एक ऐसे क्राइसिस में होता है जब विश्व की सिनेरियो पूरी तरह से उलट पुलट हो गई होती है। In the context of the oil crisis 1973 की मैं बात कर रहा हूँ। और इंडिया के अगर पॉलिटिकल सिनेरियो की बात करें हम कि जी जब G7 का ऑर्गेनाइज G7 का जब इस्टेब्लिशमेंट किया गया था 1973 में, तो उस समय इंडिया का क्या सिनेरियो था ये हमें पता होना चाहिए। हमें पता है कि हमने कई लड़ाइयाँ लड़ी थी, उस समय इंदिरा गांधी इंडिया के सबसे टॉप मोस्ट लीडर में से एक नहीं थी, सबसे टॉप लीडर थी। जैसे प्रेजेंट टाइम में नरेंद्र मोदी का कोई तुलना नहीं कर सकता, बट हाँ 2024 का इलेक्शन उनको भी अपनी हैसियत को पता लग गया, ठीक है। जो व्यक्ति चार साढ़े चार लाख वोट से जीतता हो 2014 और 19 के इलेक्शन में, और वही व्यक्ति अगर एक से डेढ़ लाख के वोटों से जीतता हो और कुछ समय तक और वो अपने प्रतिद्वंदी से जो कि पीछे चलता हो, तो उसके लिए सोचने की बात है। वो अलग बात है कि स्ट्रेटेजिक और एल्गोरिथम के आधार पर लोग अलग प्रिडिक्शन कर देते हैं। तो जाहिर सी बात है प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया का पॉपुलरिटी डिक्रीज हुई है, और दूसरी तरफ जहाँ की उनकी कंस्टिट्यूएंसी है वहाँ के लोग भी खुश नहीं। खैर वो पॉलिटिक्स है, हम UPSC के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करेंगे। यहाँ पे हमने आपको इटली का लोकेशन बता दिया और इंडिया का लोकेशन देख सकते हो आपका यहाँ पे है, ठीक है। और हम यहाँ पे बात करेंगे, लेकर के कंसीडर करेंगे अब की क्या बात कर रहे हैं हम। देखिए जो ये आर्टिकल में बोला जा रहा है, कुछ चीज़ें बोली जा रही हैं यहाँ पे, मैं आपको कंसीडर कर रहा हूँ आपको, और उसके बाद आप जो कि इसको स्टडी करिएगा। इस आर्टिकल में सी राजा मोहन कहते हैं कि जो ये 50 organisation 50 anniversary of this organisation का किया जा रहा है इटली में, और इंडिया इंडिया के जो प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया है पिछले चौदह से लेकर के 2024 तक रहे हैं, जो पिछले 10 साल में इनकी ये जो कि सातवीं सातवीं बार जो है कि जी ट्वेंटी जी ट्वेंटी का जो एनुअल मीटिंग होता है, क्या होता है? एनुअल जो मीटिंग होता है उसमें जो कि ये पार्टिसिपेट करते हैं। यह भी एक रिफ्लेक्शन है कि प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया और इंडिया का कितना महत्वपूर्ण योगदान या फिर पार्टिसिपेशन जी ट्वेंटी के लिए रखता है। जी ट्वेंटी में इंडिया मेंबर नहीं, फिर से मैं बता रहा हूँ, एज ए गेस्ट के रूप में वहाँ पे गया। कहा जाता है वहाँ इटली के जो प्राइम मिनिस्टर हैं और उनका इनका कुछ न कुछ ऐसा प्रेम प्रसंग वाली भी बात है, बहुत सा ट्रेंडिंग में चलता है। तो देखेंगे जब वहाँ पे जाएंगे तो एक ट्रेंड चलेगा, ठीक है, वो अलग है, एक हम उस पर नहीं जाएंगे। अब आते हैं इन ये जनरली जो बात कर रहे हैं, ये कह रहे हैं देखिए कुछ सेलेक्टेड एरिया है जहां पे हम बात कर सकते हैं कि जो जी ट्वेंटी की मीटिंग होगी वो क्या होगी। सबसे पहले देखिए जो सॉरी G7 की बात कर रहा हूँ, G7 की बात कर रहा हूँ मैं यहाँ पे थोड़ा सा G twenty G seven G G seven की जो बात कर रहे हैं, सबसे पहले बात ये करेंगे यहाँ पे कुछ ऐसे स्पेसिफिक इशू हैं जिनको हम एड्रेस करने की बात करेंगे। जियोपॉलिटिकल जो क्राइसिस चल रही है, टेंशन चल रहा है, जैसे central asia और यूक्रेन और रसिया और चाइना, ये सभी चीज़ों के बीच में जो कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है इसको रिजॉल्व करने की बात कर रहे हैं। दूसरी तरफ एनर्जी क्राइसिस जो है उसको सॉर्ट आउट करेंगे, क्योंकि जो ये हमास हौती लोग मतलब तांडव मचा रखे हैं, इनकी वजह से एनर्जी क्राइसिस आया। दूसरी चीज़ ये है कि जो मेडिटेरियन सी से लगते हुए कंट्री है वहाँ पे जो इशू है उसको एड्रेस करेंगे और एनवायरमेंटल जो प्रॉब्लम है उसको भी एड्रेस करेंगे। ऐसा क्यों इतने महत्व महत्व इंपॉर्टेंट इतने इंपॉर्टेंस जो है कि इशू क्यों आ रहा है? हमने कहा क्या जियो जो जियो जियो एक सेकेंड, जियो पॉलिटिकल पॉलिटिकल इशू पहला है। दूसरा आप यहाँ पे बात करेंगे लेकर के दरअसल कि कह रहे हैं कि एनर्जी को लेकर के, एनर्जी की जो प्रॉब्लम है उसको लेकर के। तीसरा इन्वायरमेंटल इशू को लेकर, मेंटल इशू, ये आप देख सकते हो तीन इतने बड़े बड़े और महत्वपूर्ण जो है कि इशू को ये हाईलाइट करने की कोशिश कर रहे हैं। ऐसा क्यों कर रहे हैं? ऐसा इस वजह से कर रहे हैं कि जो G7 में मेंबर हैं सेवन कंट्री, तो सबसे पहले देखिए हमें कैसे इसको कंसीडर करना है। सेवन लोग हैं तो हमें तीन तीन ग्रुप में क्लासीफाई करेंगे और तीन ग्रुप का मतलब तीन कॉन्टिनेंट से आ रहा है। पहला हम नॉर्थ अमेरिका से देखेंगे कौन कौन से है। एक आपका यूएसए है और दूसरा क्या है, कनाडा है, राइट। ऐसे आसानी हो जाएगी हमें याद रखने के लिए। इसके बाद एशिया में आएंगे। एशिया कॉन्टिनेंट से कौन है? तो आपको जापान दिखेगा, ठीक है। और कितने बच गए आपके? चार और कंट्री बच गए। वो कहाँ से आते हैं? यूरोप से आते हैं। एक तो हम जान ही रहे हैं इटली होगा, इटली होगा, ठीक है, जर्मनी होगा, फ्रांस होगा, और यूनाइटेड किंगडम हो। दैट्स ऑल, ये आपका हो गया यहाँ पे, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है। आप सात कंट्री कभी नहीं, लेकिन, लेकिन मैं यहाँ पे आपको अलर्ट करना चाहता हूँ। अलर्ट क्यों करना चाहता हूँ? इस वजह से कि G7 को कभी जी एट भी बोलते थे, ठीक है, क्या बोलते थे? जी एट बोलते थे। आप कहेंगे ये कहाँ से ला दिए, तो इसमें जी एट का मतलब है 2014 से पहले इसको जी एट और 2014 के बाद इसको G7 के नाम से बुलाने लगा। क्यों? क्योंकि जो रसिया है यह भी इसका मेंबर था, बट इसको सात कंट्री मिल करके इसको निकाल दिया, कभी भैया तुम इसमें मत रहो। क्यों? क्योंकि 2014 में, ठीक है, क्रीमिया, क्रीमिया, क्रीमिया का मतलब ये होगा जो यूक्रेन है उसी का एक छोटा सा आइलैंड ब्लैक सी में था, रसिया जबरदस्ती इसको हड़प लिया। तो यहीं से बोल दिया गया भाई रसिया अब G7 का जी एट का मेंबर नहीं रहेगा और जी एट क्या बन जाएगा अब G7, दैट्स ऑल। तो ये चीज़ क्लियर होनी चाहिए। दूसरी चीज़ ये है कि जो G7 कंट्री है इसमें देखेंगे आप USA, Canada, Italy, Germany, France, United Kingdom, Japan, ये दरअसल विश्व को एक ऐसा पाठ पढ़ाते हैं डेमोक्रेसी का, शांति का, लोकतंत्र का, शांति का, भाईचारे का। क्योंकि इनके पास कहते हैं ना जो जितना बड़ा होता है धन दौलत चाहे जिस चीज़ में उम्र में, उसके पास उतनी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। तो इस वजह से आप इस चीज़ को कंसीडर करिएगा। अभी देखिए दूसरी चीज़ है कि G7 की मीटिंग हमेशा होती है। अब आते हैं क्योंकि ये जियोपॉलिटिकल के लिए इंपॉर्टेंट है। अब एनर्जी के लिए जियोपॉलिटिकल टेंशन होगी गल्फ कंट्री में, वहाँ से एनर्जी की प्रॉब्लम आएगी, राइट। अब दूसरी चीज़ ये है, अब इन्वायरमेंटल इशू की बात कर रहे हैं। इन्वायरमेंटल इशू की जब बात कर रहे हो तो जो G7 कंट्री है ये विश्व का 40%, ठीक है, कार्बन जनरेट करते हैं, जो ग्लोबल वार्मिंग के लिए क्या है, प्रॉब्लम्स है। और इनका सबसे बड़ा जो रोल होता है इसको कम करने के लिए, तो इस वजह से भी इम्पोर्टेंट है। और इन्वायरमेंट से रिलेट एड्रेस करने के लिए हमारे पास क्या है, कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी होती है, जो 28 हुई थी दो हज़ार चौबीस, दो हज़ार तेईस में, कहाँ पे, ठीक है, U A E, Abu Dhabi, Abu Dhabi में हुई थी। तो ये चीज़ हमें पता होना चाहिए, ऐसे हमें डिस्कस करना चाहिए कि जब हम किसी भी ऑर्गेनाइजेशन, किसी भी लेक्चर को हम डिस्कस करते हैं। दूसरी बात ये भी हम आ जाते हैं यहाँ पे, ठीक है, सी राजा मोहन और भी क्या बातें करते हैं। अब ये कहते हैं कि प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया जाते हैं और आने वाले समय में एक कजाकिस्तान में होने वाला है एससीओ की मीटिंग, वहाँ पे भी पार्टिसिपेट करेंगे। अब एससीओ में जब आते हैं दोस्तों, तो एससीओ देखिए शंघाई फाइव के नाम से भी जाना जाता था, ठीक है, किस नाम से, शंघाई फाइव। तो अब आते हैं कि शंघाई फाइव के बारे में हम पता चल जाए कि जो ये शंघाई के बारे में बात कर रहे हैं यहाँ पे, ओके, शंघाई के बारे में बात कर रहे हैं। इसमें देखिए इंडिया भी मेंबर है, ठीक है, इंडिया भी, मैं ओवरऑल आपको बता रहा हूँ, पांच central asia की कंट्री है। कहाँ की है? पांच central asia की कंट्री है। अभी मैप में दिखा रहा हूँ। पहला हो गया, दूसरा southasia की दो कंट्री है, कौन? पाकिस्तान एक है और दूसरा कौन है? इंडिया। और एक आपका और बच जाता है, क्या नाम है उसका? चाइना एंड, ठीक है, पाँच दो सात आठ नौ, टोटल आठ नौ कंट्री हो जा रही है। यहाँ पे एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ हो जाती है। तो नौ आठ से नौ कंट्री हैं शंघाई के आपके मेंबर, ठीक है। तो अब यहाँ पे आके देखेंगे सेंट्रल एशियन कंट्री का लोकेशन हम आपको बताएंगे कि कहाँ पे है, कैसे है। और यहाँ पे अलर्ट होने की ज़रूरत है अब आपको, अब अलर्ट होंगे। पहली बात तो central asia का बैकग्राउंड पता होना चाहिए कि central asia के कंट्री का जन्म कब से होता है। अगर आप ओवर हिस्ट्री नहीं पढ़ें तो आपके लिए प्रॉब्लम्स होगी। देखिए हम आपको यहाँ पे बताते हैं, यहाँ पे क्या बताया, हम जानते हैं नाइनटीन फोर्टी फाइव में वर्ल्ड वार सेकेंड ख़त्म होता है और इसी के बाद ब्रिटेन का डिक्लाइन डिक्लाइन हो जाता है कॉलोनिया, और वहाँ से दो पावर निकलती हैं। कौन सी एक निकलती है यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका और दूसरी निकलती है यूएसएसआर, जो है कि आपका आज का रसिया है। ये आपका कैपिटलिज्म, कैपिटलिज्म का मतलब है मार्केट में क्या प्रोड्यूस किया जाएगा, ये मार्केट के डिमांड पे डिपेंड करता है। United State of America capitalism, capitalism को प्रमोट करता है और यूएसएसआर सोशलिज्म को, सोशलिज्म का, क्योंकि यूएसएसआर में नाइनटीन सेवनटीन में, उन्नीस सौ सत्रह में और सोशलिज्म रिवोल्यूशन होता है, ठीक है। और ये इसको प्रेजेंट करता है दोनों के बीच में नाइनटीन फोर्टी फाइव से लेकर के नाइनटीन नाइनटीन तक एक युद्ध होता है आइडियोलॉजिकल बेसिस पे, आइडियोलॉजिकल, आइडियोलॉजिकल बेसिस पे, और उस वार को हम क्या बोलते हैं? कोल्ड वार के नाम से जानते हैं। किस नाम से जानते हैं? कोल्ड वार के नाम से जानते हैं। और यहाँ तक लास्ट में आते आते उन्नीस सौ नब्बे में यूएसएसआर, यूएसएसआर धराशायी हो जाता है और ये पंद्रह भाग में डिवाइड हो जाता है। पंद्रह भाग में डिवाइड होता है तो उसमें से पांच आपका सेंट्रल एशियन कंट्री निकलती हैं और एक जो है कि आपका खुद रसिया निकलता है। बाकी जो बच जाते हैं नौ आपका ईस्टर्न और यूरोप में जो कि निकल कर कहते हैं। आज जो यूक्रेन की क्राइसिस चल रही है ना, आज की नहीं है, वो कोल्ड वार के समय की ही है। इतनी बात समझिए। अब आते हैं कि ये central asia कंट्री का जो जन्म होता है उन कंट्री का नाम देख लेते हैं क्या क्या है। अब यहाँ पे देख सकते हो आप, मैं हाईलाइट कर रहा हूँ, ये आपका सेंट्रल एशियन कंट्री है।
अब सेंट्रल एशियन कंट्री के बारे में अगर बात करना है हमें तो हम आ, एक सेकेंड, इनके थोड़े से नाम नाम को हम हाईलाइट कर लेंगे। सबसे पहले कजाकिस्तान के बारे में जान लीजिए, तुर्कमेनिस्तान के बारे में जान लीजिए, फिर उसका किर्गिस्तान के बारे में जान लीजिए, उज्बेकिस्तान के बारे में जान लीजिए, और जो कि तजाकिस्तान के बारे में। पाँच हो गए यहाँ पे। दो और कौन सी कंट्री बच जाती है आपकी जो शंघाई के एस के पार्ट है, पाकिस्तान, इंडिया हो गया, ठीक है, पाँच दो सात हो गया, एक चाइना है और एक रसिया, ठीक है। इतने कंट्री हैं जो कि ये किसके मेंबर हैं, शंघाई के मेंबर हैं। और जो लेटेस्ट कंट्री बने हैं इसके मेंबर पाकिस्तान और इंडिया बना है, ठीक है। इंडिया रसिया के सपोर्ट से, पाकिस्तान जो कि चाइना के सपोर्ट से शंघाई का पार्ट बना है। दूसरी चीज़, इसका जो हेड क्वार्टर है एससीओ का, एससीओ का हेड क्वार्टर है आपका बीजिंग। बीजिंग कहाँ पे है? चाइना में है, ठीक है। इतना तो क्लियर हो गया। अब आगे आकर के बात करेंगे हम कि शंघाई के बारे में करें कि इसमें जो मीटिंग होगी वहाँ पे जाएंगे प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया, जब आ जाएंगे फिर हम इसको अपडेट कर लेंगे। Here that clear. और दूसरी बात ये भी बात है बीजिंग के बाद, और इसका इस्टेब्लिशमेंट, ठीक है, नाइनटीन, देखिए यहाँ पे इसका एससीओ का, एससीओ का इस्टेब्लिशमेंट 1996 में होता है, फिर इसका भी रीनेम किया जाता है, रीनेम एससीओ, लेकिन 1996 में जब किया जाता है संघाई, सन संघाई फाइव, फाइव के नाम से जानते थे। संघाई फाइव का मतलब जो पांच सेंट्रल एशियन कंट्री थे। दूसरी चीज़ 2001 से इसको एससीओ के नाम से जानते हैं, ठीक है। और ये इसका जो मेन ऑब्जेक्टिव होता है, जो सेंट्रल एशियन कंट्री के कंट्री हैं उनका डेवलपमेंट के लिए, पीस प्रॉस्पेरिटी के लिए, ये भी हमें पता होना चाहिए कि किस पॉइंट ऑफ व्यू से किया गया है। दूसरी चीज़ ये है जी ट्वेंटी का बच जाता है, जी ट्वेंटी बाद में हम कई बार डिस्कस किए, उसको अलग से करेंगे। जी ट्वेंटी में जो है कि आपका इंडिया भी मेंबर है और शंघाई में भी इंडिया का मेंबर है, G7 में इसका वो नहीं है, ठीक है। हाँ, G7 का कोई अस्थायी हेडक्वार्टर नहीं है, जैसे एससीओ का है, कहाँ पे है आपका शंघाई में, बीजिंग में, राइट। तो ये बेसिक इन्फॉर्मेशन थी हमने जो आपके साथ लगा कि मुझे बात करना चाहिए कि किसी भी तरीके से हमें हमारा कोई भी syllabus छूटे ना। अब कोई इसमें हमने पॉइंट नहीं छोड़ा है। ये दो तेरह जो G7 का मैंने यहाँ पे बात किया, जो मैं यहाँ पे G7 की मैं बात कर रहा हूँ।
G7 की लेकर के, G7 की, तो इसको देखिए दरअसल इसका जो जून अभी चल रहा है तेरह से लेकर के पंद्रह जून के बीच में इसका फिफ्टीथ पचासवां एनुअल मीटिंग होगी। ये एनुअल मीटिंग होती है, ठीक है, एनुअल मीटिंग होती है, हर साल होती है, ऐसा नहीं कि इस साल हुई अगले साल नहीं, रेयर केस में नहीं हुई जैसे कोरोना का है। तो ये चीज़ हमें पता हो गया। इस बार देख लेते हैं कौन सा, United State of America, Canada, United Kingdom, France, Italy, German और जापान। ठीक है, एशिया कॉन्टि एशिया कॉन्टिनेंट से कौन मेंबर है G7 का? जापान है। तो ये बेसिक इन्फॉर्मेशन टेक्निक्स होनी चाहिए हमें स्टडी करने के लिए। बाकी आगे देखेंगे क्या होता है। तो इस लेक्चर में इतना रहेगा, फिर एक नया लेक्चर लेकर के आएंगे। कोई डाउट्स कमेंट्स होंगे कमेंट बॉक्स में जरूर डालिएगा, हम जरूर रिस्पॉन्स करेंगे। तब तक के लिए thank you for discuss, have a nice day.